तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ realme 12x 5G के कमाल के फीचर्स के बारे में। जैसे कि आप सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी, home screen and lock screen. इसके अंदर काफ़ी कमाल के फीचर्स हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए, इसमें आपको काफ़ी कमाल के फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं जो आप पहले नहीं देखे होंगे, मैं नहीं जानते होंगे। अगर आप जान जाएंगे तो काफ़ी कमाल का फीचर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको होम स्क्रीन मोड देखने को मिलेगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो मोड दिखेगा, standard mode, drawer mode. Standard mode पे क्लिक करेंगे तो जो ऐप्स है आपको साइड में करने पड़ेंगे, तब आएंगे। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं अप्लाई कर देता हूँ, स्विच कर देता हूँ, तो यहाँ पर जो ऐप्स रहेंगे वो इस तरह से आएंगे। इस तरह स्लाइड करेंगे तब आपको दिखेंगे। और यहाँ पर अगर आप इसे ड्रावर मोड पे कर देते हैं तो ऊपर की तरफ करेंगे तब आपको ऐप्स देखने को मिलेंगे, जैसा कि यहाँ पर शो भी हो रहा है। इस तरह से आपको करना है। पर्सनलाइज सर्च है यहाँ पर, इसे जगह जब आप ऑन कर देंगे तो ऊपर करने के बाद यहाँ पर सर्च करने का भी ऑप्शन आएगा। शो ऐप सजेशन, इसे ऑन कर देंगे तो ऐप सजेशन करने लगेगा। Display keyboard when entering app drawer, जब आप इसे ऑन रखेंगे तो जब आप ऊपर करेंगे स्क्रॉल तो वहाँ पर कीबोर्ड भी आ जाएगा। किसी भी ऐप को आप सर्च भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ करके, जैसे कि मैं यहाँ पर इसे अप्लाई कर देता हूँ और ऊपर की तरफ करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हैं कीबोर्ड भी आ चुका है। यहाँ पर कोई भी ऐप मैं यहाँ पर सर्च भी कर सकता हूँ। तो इस तरह से यहाँ पर आएगा अगर आप इसे ऑन करते हैं। उसके बाद यहाँ पर add app search to notification drawer, तो यहाँ पर अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो नोटिफिकेशन ड्रावर जो है वहाँ पर भी ऐप सर्च करने का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पर बैक करते हैं, होम स्क्रीन लेआउट, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो होम स्क्रीन के लेआउट को आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर अलग अलग साइज़ दिया हुआ है, जैसे फोर इंटू फाइव है तो इस तरह से हो जाएगा, फोर इंटू सिक्स में इस तरह से हो जाएगा, फाइव इंटू फाइव में इस तरह से कुछ ऐप्स हो जाएंगे। तो जो भी साइज़ आपको करना है वो आप यहाँ पर कर सकते हैं और यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक करेंगे वो यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आइकन पुल डाउन जेस्चर, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो आप किसी भी ऐप को एक क्लिक में यहाँ पर चालू कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, साइड से आप इस तरह करेंगे ये छोटा हो जाएगा। और मान लीजिए व्हाट्सअप मुझे खोलना तो मैं व्हाट्सअप पे ले जाऊँगा तो व्हाट्सअप डायरेक्ट यहाँ पर खुल जाएगा। तो इस तरह से आप इसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वापस यहाँ पर सेटिंग पे आते हैं, लॉक होम स्क्रीन लेआउट, इस पर जब आप ऑन कर देंगे तो जो होम स्क्रीन का लेआउट हो वो लॉक हो जाएगा कि कोई भी ऐप इधर उधर नहीं होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर इसे करता हूँ तो ये देख सकते हैं जा ही नहीं रहा है, यहाँ होम स्क्रीन लॉक लिख कर आ रहा है। तो किसी भी ऐप को आप इधर उधर नहीं कर सकते होम स्क्रीन पर। तो इस सेटिंग का मतलब ये है। आइकन ऑटोफिल, यहाँ पर जब आप ऑन कर देंगे तो ऑटोफिल हो जाएगा, मतलब कि जो भी ऐप डाउनलोड करेंगे वो ऑटोफिल जगह जो रहेगी वो अपने आप ही भर जाएगी। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ होम स्क्रीन पे आता हूँ, यहाँ पर नीचे जगह खाली है तो आप यहाँ पर ऐप्स अपने आप आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ डबल टैप टू लॉक, अगर आप इसे ऑन कर देते हैं और स्क्रीन पर कहीं भी खाली जगह में आप डबल टैप करेंगे तो आपका जो फ़ोन है वो लॉक हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर बैक कर लेते हैं। उसके बाद है swipe down on home home screen. तो जब आप होम स्क्रीन पर स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर करंट में है नोटिफिकेशन ड्रावर, नोटिफिकेशन ड्रावर आ जाएगा। मैं होम स्क्रीन पर यहाँ पर नीचे करूँगा तो देख सकते हैं होम स्क्रीन यहाँ पर नोटिफिकेशन ड्रावर आ गया है। अगर मैं इसे चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर ग्लोबल सर्च कर देता हूँ तो नीचे की तरफ करूँगा तो यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ भी आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद है show search on home screen. तो होम स्क्रीन पर अगर आप सर्च देख कर करना चाहते हैं तो इसे ऑन कर दीजिएगा। होम स्क्रीन पर जब आप ऊपर की तरफ करेंगे तो यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद app startup and closing animation speed, जो ऐप ओपन होता है या फिर क्लोज होता है तो उसका कुछ एनिमेशन होता है। तो अगर आप इसे फास्ट कर देंगे तो जल्दी से खुलेगा, अगर मीडियम करेंगे तो थोड़ा धीरे खुलेगा। तो अगर आप फास्ट खोलना चाहते हैं तो फास्ट पे क्लिक करके छोड़ देंगे। उसके बाद है डिस्प्ले ऐप अपडेट डॉट, जब आप इसे ऑन करके रखेंगे तो कोई भी नया ऐप डाउनलोड करेंगे तो उसके आगे थोड़ा डॉट दिखाई देगा। जैसे कि यहाँ पर अर्न करो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके आगे हल्का सा डॉट दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसे ऑफ कर देता हूँ तो यहाँ पर ये डॉट दिखाई नहीं देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी डॉट हट गया है। तो इस तरह से आप इसे सेटिंग का यूज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कमाल का फीचर है। इससे आपको ये पता लगेगा कि ये ऐप यहाँ पर नया है, इसे आपने कभी ओपन नहीं किया है। उसके बाद यहाँ ग्लांस फॉर रियलमी, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो लॉक स्क्रीन पर जो है ग्लांस टाइप आएगा, मतलब जैसे कि होम स्क्रीन लॉक करेंगे अपने फ़ोन को तो नए नए यहाँ पर फ़ोटो जाते रहेंगे अगर आप इसे ऑन कर देंगे। तो मैं यहाँ पर इसे ऑफ रखता हूँ। उसके बाद यहाँ बैक करेंगे। उसके बाद है double tap to wake off और टर्न ऑफ स्क्रीन। तो अगर आप इसे ऑन रखते हैं तो डबल टैप स्क्रीन पर करेंगे तो स्क्रीन लॉक हो जाएगी और डबल टैप करेंगे फिर ऑन हो जाएगी। उसके बाद है show media player on lock screen. तो अगर आप मीडिया प्लेयर यानी कि गाना वाना अगर चला रहे हैं तो वो लॉक स्क्रीन पर शो होगा अगर आप इसे ऑन रखेंगे। उसके बाद है लॉक स्क्रीन शॉर्टकट, इस पर क्लिक करेंगे तो लॉक स्क्रीन होने के बाद इनमें से कोई भी चीज़ अगर आप यूज करना चाहते हैं तो उस पर टच कर देंगे, लॉक स्क्रीन पर वो आपको शो होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर टॉर्च किया हुआ है, मैं लॉक स्क्रीन पर टॉर्च जला सकता हूँ क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पर है क्लॉक स्टाइल, क्लॉक स्टाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो स्टाइल दिख रहा है, तो यहाँ पर ऊपर नीचे है और यहाँ पर साइड में है। तो मैंने यहाँ पर हॉरिजेंटल वाला सिलेक्ट किया है। अगर वर्टिकल कर देंगे तो कुछ इस तरह से यहाँ पर क्लॉक स्टाइल देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर बैक करते हैं, यहाँ पर है पॉकेट मिसटच प्रिवेंशन। अगर आप का फ़ोन जो है लॉक नहीं हुआ है और आपने अपने फ़ोन को जेब में रख लिया है तो टच नहीं होगा अगर आप इस सेटिंग को ऑन रखते हैं। ये काफ़ी कमाल का फीचर है। गलती से भी अगर आपका फ़ोन लॉक नहीं होता है, अगर आप जेब में रख लेते हैं तो आपके जेब में कहीं भी टच नहीं होगा अगर आप इसे ऑन रखते हैं। उसके बाद है रिसेंट टास्क मैनेजर, इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर जैसे कि ये वाला जब हम बटन दबाते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, इसे कहते हैं रिसेंट टास्क मैनेजर। तो इसमें सेटिंग यहाँ पर ये है कि अगर आप इसे ऑन रखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ऐप्स है जो लॉक है, जैसे फेसबुक है, जीमेल है, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, ये लॉक है और ये जो ऐप्स है ये अनलॉक है। और मैं इस तरह से करके यहाँ पर क्लोज करूँगा तो सभी यहाँ पर हट जाएंगे और जो ऐप लॉक रहेगा वो नहीं हटेगा। तो इस तरह का यहाँ पर इसका मतलब है। उसके बाद सिस्टम नेविगेशन, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सिस्टम नेविगेशन में नीचे यहाँ पर देख सकते हैं बटन टाइप दिख रहा है। तो अगर आप इस बटन को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ नीचे क्लिक कर सकते हैं, ये चेंज हो जाएगा। अगर आप ये वाला रखना चाहते हैं तो ये कर सकते हैं। बाकी अगर आप जेस्चर वाला चाहते हैं तो जेस्चर पे क्लिक करेंगे तो कुछ यहाँ पर बैक करने के लिए आपको साइड से करना पड़ेगा, जैसा कि यहाँ पर आपको एनिमेशन में शो हो रहा है। कुछ इस तरह का यहाँ पर आपका फ़ोन हो जाएगा और बटन पे करेंगे तो बटन वाला रहेगा। तो इस तरह से आप इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं। यहाँ पर है wake Google assistant with home button. आप होम बटन से गूगल असिस्टेंट को चालू कर सकते हैं अगर आप इस सेटिंग को ऑन रखेंगे। बैक करते हैं, यहाँ पर है सिंपल मोड। सिंपल मोड भी काफ़ी कमाल का फीचर है। जैसे कि अगर अपने फ़ोन को आप हाई वॉल्यूम में पे रखना चाहते हैं या फिर जो भी दिखे वो काफ़ी बड़ा बड़ा दिखे, या फिर यहाँ पर सिंपल सेटिंग चाहते हैं तो इस सेटिंग को आप ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ईजियर टू सी, काफ़ी ऐप जो बड़े हैं काफ़ी बड़े बड़े दिखाई देंगे, जैसा कि आपको यहाँ पर शो हो रहा है। उसके बाद हायर वॉल्यूम, वॉल्यूम जो काफ़ी हाई हो जाएगा। उसके बाद है सिंपलर सेटिंग, सेटिंग जो है उसमें भी आपको बड़ा बड़ा दिखाई देने लग जाएगा। सिंपल मोड में यहाँ पर कुछ इस तरह का फीचर है। अगर आप इसे करना चाहते हैं तो सिंपल मोड पे क्लिक करके एंटर सिंपल मोड पे क्लिक करेंगे तो ये सिंपल मोड में चला जाएगा। मैं आपको यहाँ पर करके भी दिखा देता हूँ। एंटर सिंपल मोड पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल मोड में चला गया है और यहाँ पर सभी चीज़ें देख सकते हैं काफ़ी बड़ी बड़ी आ चुकी है। यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ काफ़ी बड़ा बड़ा हो गया है। तो इस तरह से आप सिंपल मोड का यूज कर सकते हैं। अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं तो नीचे आपको दिख जाएगा एग्जिट सिंपल मोड, इस पर क्लिक करेंगे तो वापस आप पहले जैसे, जैसे आपका फ़ोन था वैसे पहले हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं हो गया है। तो इस तरह से आप इन सेटिंग का यूज कर सकते हैं। काफ़ी कमाल के फीचर्स हैं इसके अंदर, जो कि मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही और कमाल की वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।